ओम शांति। आज 14 सितंबर 2023 है। aajkimurlise में बाबा ने हम बच्चों को बहुत सारे टाइटल्स दिए और उन टाइटल्स का स्वरूप क्या होना चाहिए वो भी समझाया। बाबा ने कहा, हम त्रिकालदर्शी हैं, हम त्रिनेत्री हैं। तो ऐसी त्रिनेत्री आत्माएं अपने तीसरे नेत्र से क्या देखें? ऐसी त्रिकालदर्शी आत्माएं क्या अनुभव करें? उनकी प्रैक्टिकल लाइफ में निशानियां क्या होंगी? सुनते हैं आज के बाबा के अव्यक्त इशारों से। मास्टर सर्वशक्तिवान के आगे कोई भी समस्या आ नहीं सकती। जैसे हाथी के पांव के नीचे अगर चींटी आ जाए तो दिखाई देगी क्या? तो ये समस्याएं भी आप महारथियों के आगे चींटी समान हैं। इन्हें खेल और खिलौना समझो तो खुशी में रहेंगे। कितनी भी बड़ी बात छोटी हो जाएगी। बड़ी बात को छोटी करना और छोटी सी बात को बड़ा बना देना, ये हमारी सोच पर, हमारी अवस्था पर निर्भर करता है। अगर हम तीनों कालों को देख पा रहे हैं तो वर्तमान में जो हो रहा है वो तीनों कालों के हिसाब से छोटी बात है। लेकिन अगर हम तीनों कालों को नहीं जानते, अर्थात जैसे बाबा ने आज मुरली में हमें टाइटल दिया त्रिकालदर्शी, अगर वैसा हम नहीं बन पाते तो सिर्फ वर्तमान में वो बात तो बड़ी लगेगी ही। इसलिए महारथी अर्थात जो त्रिकालदर्शी हो, त्रिनेत्री हो, तीसरे नेत्र से अर्थात आत्मा के उस नेत्र से हम आत्मा के गुणों को देख सकते हैं। हम उन संस्कारों को भी पहचान सकते हैं जिन संस्कारों के कारण ये छोटी सी बात मुझे बड़ी लग रही है। तो त्रिनेत्री आत्मा ही अपने अंदर उन संस्कारों को परिवर्तन कर सकती है। त्रिनेत्री आत्मा ही इन दो आंखों से दिखाई देने वाले विघ्न के पार जो तीसरे ज्ञान के चक्षु से समाधान है उसको देख सकती है। और ऐसी आत्माओं को ही महारथी कहा जाता है। तो अगर महारथी अपनी चाल में मस्त है, अगर महारथी अपनी अवस्था में स्थित है, तो वो त्रिनेत्री, त्रिकालदर्शी, त्रिलोकी नाथ आदि सारे स्वमान में स्थित है और उसके आगे वर्तमान समय पर छोटा सा संस्कार, छोटी सी समस्या वो बहुत सहज ही उसको पार कर लेता है, लेकिन अगर वो अपने स्वमान में स्थित नहीं है तो ये चींटी जैसी छोटी समस्या ही अगर हाथी की सूंड में या आंख में या कान में चली जाए तो वो हाथी धराशायी हो जाता है। तो महारथी को चींटी से कोई खतरा नहीं, लेकिन अगर वो इस चींटी को चींटी ना देखे तो बहुत सहज ही ये चींटी उस पर हमला भी कर सकती है। इसलिए अपनी अवस्था में हमेशा स्थित रहने के लिए और हमेशा हर समस्या को पार करने के लिए जो आज बाबा ने हमें मुरली में टाइटल्स दिए हैं, हमेशा उनका प्रैक्टिकल स्वरूप बन करके हमें रहना है। ओम शांति।